Good morning everyone, welcome to exam orbit classes. तो कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आप सभी की तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज है 8 फरवरी और आज की इस क्लास में क्या-क्या डिस्कस करेंगे। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत पहली पर्यटन कार्य समूह की जो बैठक है ये कहाँ पर होगी? किसे मिलेगा दुनिया की पहली लिविंग हेरिटेज यूनिवर्सिटी का दर्जा, जानेंगे इसमें। आर्द्रभूमि बचाओ अभियान की शुरुआत किसने की है और इसी के साथ डिस्कस करेंगे यूनेस्को के बारे में। मिग 29 के फाइटर एयरक्राफ्ट और आईएनएस विक्रांत के बारे में भी चर्चा करेंगे। ग्रीन बॉन्ड लॉन्च करने वाला देश का पहला नागरिक निकाय कौन सा बन गया है? किसने की भारत की पहली हाइड्रोजन संचालित तकनीकी लॉन्च? याया तसो किस प्रदेश का पहला जैव विविधता विरासत स्थल किया गया घोषित? काला घोड़ा जो उत्सव है 2023 का जो आयोजन है ये कहाँ पर हो रहा है? महिला सम्मान बचत पत्र के बारे में भी डिस्कस करेंगे। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के बारे में डिस्कस करेंगे। इंडियन डेटा मैनेजमेंट ऑफिस के बारे में भी डिस्कस करेंगे और लास्ट में डिस्कस करेंगे टॉप 10 स्टैटिक जीके जीएस क्वेश्चन में। तो आज का हमारा जीके जीएस क्वेश्चन में टॉपिक होगा भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक से बनने वाले जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं वो आज के हम टॉप स्टैटिक जीके में डिस्कस करने वाले हैं। क्लास के लास्ट में करेंगे रिवीजन, तो आप सभी एक बार जल्दी से क्लास को शेयर कर देंगे। साथ ही मैं आपको बता दूं कि अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लास आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो सबसे पहले आप सभी के लिए एक सवाल है जिसका आंसर आपको देना है कमेंट्स बॉक्स में। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत पहली पर्यटन कार्य समूह की जो बैठक है ये कहाँ पर होगी? जयपुर, बेंगलोर, मुंबई या फिर कच्छ? इस सवाल का आंसर आपको मिलेगा क्लास के लास्ट में। तो आज के सेशन का फर्स्ट क्वेश्चन है कि किस यूनिवर्सिटी को दुनिया की पहली लिविंग हेरिटेज यूनिवर्सिटी का दर्जा प्राप्त होगा? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आगामी परीक्षा में पूछे जाने की संभावना पूरी है। तो फ्रेंड्स, ये यूनिवर्सिटी है विद्य-, विश्व भारती यूनिवर्सिटी। डिस्कस करेंगे इस यूनिवर्सिटी के बारे में। तो सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं इससे संबंधित। देखिए, विश्व भारती यूनिवर्सिटी को अप्रैल मई 2023 तक यूनेस्को से दुनिया के पहले लिविंग हेरिटेज यूनिवर्सिटी का दर्जा मिलने की उम्मीद है। ये दर्जा कौन देता है? तो याद रखेंगे यूनेस्को देता है। सामान्यतः यूनेस्को द्वारा विरासत का टैग अमूर्त स्मारक को दिया जाता है, लेकिन दुनिया में पहली बार किसी यूनिवर्सिटी को विरासत का टैग दिया जाएगा और ये यूनिवर्सिटी है हमारे भारत में। तो आइए जान लेते हैं इस यूनिवर्सिटी के बारे में, पूछा जा सकता है, न्यूज़ में है।
बात की जाए विश्व भारती यूनिवर्सिटी की, तो इसकी स्थापना 1921 में रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा की गई थी। यह पश्चिम बंगाल के शांति निकेतन में स्थित है। यूनिवर्सिटी कहाँ पर है, राज्य का नाम आपसे पूछा जा सकता है। देखिए क्वेश्चन पूछ लेगा कि विश्व भारती यूनिवर्सिटी या विश्व भारती विश्वविद्यालय किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है, तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा पश्चिम बंगाल। एक, इसकी जो स्थापना है वो किसके द्वारा की गई थी? रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा। मई 1922 में जब तक विश्व भारती सोसाइटी को एक संगठन के रूप में पंजीकृत नहीं किया गया था, तब इसका नाम नोबेल पुरस्कार विजेता रविन्द्रनाथ टैगोर के नाम पर था। अब आप मुझे बताएंगे कि जो रविन्द्रनाथ टैगोर जी थे, इन्हें नोबेल प्राइज से कब सम्मानित किया गया? इसका आंसर आपको देना है कमेंट्स बॉक्स में। वर्ष 1951 में केंद्रीय अधिनियम के माध्यम से केंद्रीय यूनिवर्सिटी का दर्जा इसे प्रदान किया गया। यही एकमात्र ऐसी यूनिवर्सिटी है जिसके कुलपति प्रधानमंत्री होते हैं। फ्रेंड्स याद रखेंगे, यूनिवर्सिटी बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये एकमात्र भारत की ऐसी यूनिवर्सिटी है जिसके कुलपति कौन है, तो इसके कुलपति होते हैं प्रधानमंत्री। आगे डिस्कस करेंगे यूनेस्को के बारे में। तो मैप में आप, पिक में आप सभी यूनेस्को के बारे में देख सकते हैं कि करके डिस्कस कर लेते हैं। यूनेस्को की जो स्थापना है वो 16 नवंबर 1945 को लंदन यूके में की गई थी। यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस फ्रांस में है। यूनेस्को के वर्तमान में महानिदेशक हैं ऑड्रे अजोले। संगठन में एक सौ तिरानवे सदस्य हैं और 11 सहयोगी सदस्य इसमें शामिल हैं। विश्व धरोहर दिवस कब मनाते हैं? 18 अप्रैल। भारत में 40 यूनेस्को विश्व धरोहर स्थलों में 32 सांस्कृतिक हैं, 5 प्राकृतिक हैं और एक मिश्रित है। मिश्रित कौन सी है? कंचनजंगा। कंचनजंगा कहाँ पर आता है? तो ये आता है आपका सिक्किम में। यूनेस्को की सूची में शामिल होने वाले पहले भारतीय स्थल कौन से हैं? तो फ्रेंड्स पहले पूछ लेता है और जो करंट के हैं वो पूछे जा सकते हैं। तो पहले याद रखेंगे अजंता, एलोरा की गुफाएं, ताजमहल और आगरा का किला उन्नीस सौ तिरासी में इन्हें शामिल किया गया। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सूची में भारत के कुल कितने शहर शामिल हैं? दो, अहमदाबाद और जयपुर। किस शहर को यूनेस्को की क्रिएटिव सिटी नेटवर्क में शामिल किया गया है? तो श्रीनगर को शामिल किया गया है। साथ ही में याद होगा आप सभी को 2022 में डिस्कस किया था क्लास में, बड़नगर सूर्य मंदिर मोडेरा और रॉक कट मूर्तियां उनाकोटी को भी यूनेस्को में शामिल किया गया है। तो अब आपसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है कि सूर्य मंदिर या मोडेरा का जो सूर्य मंदिर है ये किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो याद रखेंगे ये आता है आपका गुजरात में। वडनगर भी कहाँ पर है? तो ये गुजरात में है। और रॉक कट मूर्तियां उनाकोटी ये आपको देखने को मिलेंगी त्रिपुरा में, जिसे यूनेस्को में शामिल किया गया है।
यूनेस्को की फुल फॉर्म आप सभी याद रखेंगे, United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. Friends, अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप सभी को जो क्लास का नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल जाएगा। इस क्लास की जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। टेलीग्राम पर जाकर आप सभी Exam orbit classes से आपको लोगो देखने को मिलेगा और टेलीग्राम चैनल आप सभी जिन्होंने भी ज्वाइन नहीं किया है ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि जितनी भी पीडीएफ होंगी आपको वो सभी टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगी। अगला सवाल है कि काला घोड़ा कला उत्सव 2023 का जो आयोजन है ये कहाँ किया जा रहा है? तो आप सभी जानते हैं कि काला घोड़ा जो उत्सव है ये महाराष्ट्र में मनाते हैं और इसका आयोजन हो रहा है मुंबई में। 2023 का जो मनाया जा रहा है ये मुंबई में मनाया जा रहा है। डिस्कस करेंगे इस उत्सव के बारे में। तो देखिए, यह एक आर्ट फेस्टिवल है महाराष्ट्र का। इसकी जो शुरुआत है वो काला घोड़ा संस्था द्वारा 1999 में की गई थी। इसे काला घोड़ा नाम इसलिए दिया गया क्योंकि यह दक्षिणी मुंबई इलाके में एक ऐसी जगह पर आयोजित किया जाता है जहां काले घोड़े की मूर्ति लगी हुई है, इसीलिए उस, इस उत्सव को कहते हैं काला घोड़ा उत्सव। महाराष्ट्र के अन्य उत्सव कौन से हैं? कुछ प्रमुख फेस्टिवल हैं जो कि महाराष्ट्र में मनाए जाते हैं। पहला याद रखेंगे गुड़ी पड़वा। पोलो उत्सव भी कहाँ मनाते हैं? पोला। तो ये पोला जो उत्सव है ये भी महाराष्ट्र में मनाते हैं। यह एक फसल उत्सव है और पूरे महाराष्ट्र में विशेष रूप से ग्रामीण क्षेत्रों में यह मनाया जाता है। एलिफेंटा उत्सव, एलिफेंटा उत्सव हर साल फरवरी में आयोजित किया जाता है और एलिफेंटा मुंबई के पास एक छोटा सा द्वीप है। अब ये द्वीप आपसे पूछा जा सकता है कि जो एलिफेंटा द्वीप है ये किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र। कालिदास जो समारोह है ये प्रसिद्ध संस्कृत कवि और नाटककार कालिदास के सम्मान में नागपुर के रामटेक क्षेत्र में प्रतिवर्ष नवंबर के महीने में कालिदास समारोह आयोजित किया जाता है। आगे डिस्कस करेंगे कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट, जैसे कि पहली बार जो जनजातीय शीतकालीन उत्सव की मेजबानी है ये किसने की? जम्मू कश्मीर। हरेली उत्सव कहाँ मनाते हैं? छत्तीसगढ़। हरेला कहाँ मनाते हैं? उत्तराखंड। सिर्फ एक मात्रा का फर्क है तो आप सभी याद रखेंगे। हरेली पूछे तो छत्तीसगढ़, हरेला पूछ ले तो उत्तराखंड। कृषि से संबंधित नुआखाई जो उत्सव है ये किस राज्य में मनाया जाता है? इसका आंसर आप सभी मुझे कमेंट्स बॉक्स में देंगे। जल्लीकट्टू कहाँ पर मनाते हैं? तो ये तमिलनाडु का प्रमुख फेस्टिवल है। अगला सवाल है कि आर्द्रभूमि बचाओ जो अभियान है इसकी शुरुआत किसने की है? तो फ्रेंड्स, इस अभियान की शुरुआत गोवा में की गई और इसकी शुरुआत की भूपेंद्र यादव ने।
भूपेंद्र यादव कौन है? तो ये केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री हैं। इन्हीं के द्वारा गोवा में आर्द्रभूमि बचाओ अभियान की शुरुआत की गई। यह अभियान आर्द्रभूमि संरक्षण के लिए पूरे समाज के दृष्टिकोण पर आधारित है। आगे डिस्कस कर लेते हैं भारत में वेटलैंड साइट की संख्या यानी कि आर्द्रभूमि की कुल संख्या वर्तमान में कितनी है। तो फ्रेंड्स याद रखेंगे वर्तमान में है 75। पिछले नौ वर्षों में भारत की करीब उनचास उनचास यानी कि 49 वेटलैंड साइट को रामसर साइट में शामिल किया गया है। रामसर कहाँ पर है? तो ये ईरान पर, ईरान में स्थित एक स्थान है जहाँ पर रामसर कन्वेंशन आयोजित किया गया। भारत की तेरह लाख हेक्टेयर भूमि रामसर साइट के अंतर्गत आती है। भारत की जो सबसे बड़ी वेटलैंड है वो है सुंदरवन साइट। इस बार के वेटलैंड डे की जो थीम है यानी कि आर्द्रभूमि दिवस की थीम क्या है? तो it's time for wetland restoration इस बार की थीम है। अब आप बताएंगे कमेंट्स करके कि आर्द्रभूमि जो दिवस है ये कब मनाते हैं। अगला सवाल है कि या या तसो किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश का पहला जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे, ये पूछा जा सकता है कि ये क्या है, तो ये याद रखेंगे ये एक झील है। और ये झील कहाँ पर है? तो या या तसो झील आती है लद्दाख में। तो इसे लद्दाख का पहला जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया है। तो दोनों ही तरह से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, या तो पूछ लेगा कि किस केंद्र शासित प्रदेश का पहला जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया है, या फिर आपसे पूछ लेगा जी के जी एस मिला के कि याया तसो झील किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है। तो फ्रेंड्स याद रखेंगे ये झील आती है लद्दाख में। आगे डिस्कस कर लेते हैं सिक्योर हिमालय परियोजना। ये इस समय सुर्खियों में बनी हुई है। तो फ्रेंड्स ये परियोजना क्या है? यह भारत सरकार के पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय की एक योजना है। इसे संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी कि यूएनडीपी के सहयोग से वर्ष 2017 में प्रारंभ किया गया। यह एक छह वर्षीय परियोजना है और 2023 में इसका कार्यकाल यानी कि कार्यरत रहेगी 2023 तक। इस परियोजना का जो मुख्य उद्देश्य है वो क्षेत्र में हिम तेंदुओं को संरक्षण करना है। इस परियोजना के अंतर्गत चार हिमालयी राज्य केंद्र शासित प्रदेश जैसे जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और सिक्किम आते हैं। देखिए अभी हम डिस्कस कर रहे थे किसके बारे में, याया तसो झील के बारे में। तो फ्रेंड्स याद रखेंगे याया तसो झील को पक्षियों के स्वर्ग के रूप में भी जाना जाता है। पक्षियों का स्वर्ग किसे कहते हैं? तो ये लद्दाख में स्थित याया तसो झील है।
आगे डिस्कस कर लेते हैं कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट कि भारत का पहला जैव विविधता विरासत स्थल कौन सा है। भारत का पहला जैव विविधता विरासत जो स्थल है वो 2007 में नल्लूर इमली ग्रोव, जो कि कहाँ पर आता है, बेंगलोर कर्नाटक में। हाल ही में तमिलनाडु सरकार ने मदुरै जिले के मेलूर ब्लॉक में अरीटा पट्टी को तमिलनाडु का पहला तथा भारत का 25वां जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया था। याद होगा आप सभी को, ये 2022 की नवंबर दिसंबर की ही न्यूज़ है। हाल ही में शामिल किए गए पांच जैव विविधता विरासत स्थल कौन से हैं? तो फ्रेंड्स त्रिपुरा में आपको याद रखना है देवारी और छबीमुरा, ये दोनों ही जैव विविधता विरासत स्थल त्रिपुरा में है। त्रिपुरा, त्रिपुरा में ही याद रखेंगे वेंटलिंगसिब और इसके आसपास का क्षेत्र। असम से याद रखना है हैजोंग कछुआ झील। अब देखिए यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि है ज़्यादातर हम लोगों को झील जैसे चिल्का झील है या फिर डल झील है, ये झीलें अक्सर याद रहती हैं, लेकिन क्वेश्चन कुछ कुछ बार अलग हटके पूछ लिया जाता है। तो फ्रेंड्स याद रखेंगे हैजोंग कछुआ जो झील है ये असम में आती है। असम में बोरझुली वाइल्ड राइस साइट को भी जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया है। मध्य प्रदेश में अमरकंटक आप सभी को याद रखना है। मैप में आप सभी लद्दाख की लोकेशन देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये है लद्दाख और लद्दाख के वर्तमान में उपराज्यपाल हैं राधा कृष्ण माथुर। अगला सवाल है कि किस कंपनी ने हैवी ड्यूटी ट्रकों के लिए भारत की पहली हाइड्रोजन संचालित तकनीकी लॉन्च कर दी है? तो फ्रेंड्स ये लॉन्च की है रिलायंस ग्रुप ने और इसकी लॉन्चिंग कहाँ की गई है? बेंगलोर कर्नाटक में। इसका अनावरण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा किया गया और जिस इसका जो उपयोग है वो हैवी ड्यूटी ट्रकों में किया जाएगा। ग्रीन हाइड्रोजन नवीकरणीय ऊर्जा या लो कार्बन इमिशन से उत्पन्न हाइड्रोजन है। यह ईंधन का सबसे स्वच्छ रूप है। आगे डिस्कस कर लेते हैं रिलायंस से संबंधित कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट। रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन यानी कि मुकेश अंबानी ने गुजरात के हजीरा में भारत का पहला और दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट बनाने की घोषणा की है। रिलायंस इंडस्ट्रीज सौ अरब डॉलर से अधिक का वार्षिक राजस्व दर्ज करने वाली पहली भारतीय कंपनी भी बन गई है। Reliance industry limited intraday trade में 19 लाख करोड़ रुपए के बाजार मूल्यांकन के मार्ग को छूने वाली पहली भारतीय कंपनी भी बन गई है। रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड के वर्तमान में सीईओ मुकेश अंबानी हैं, संस्थापक धीरूभाई अंबानी हैं। स्थापना 8 मई 1973 महाराष्ट्र में हुई थी और इसका जो मुख्यालय है यानी कि हेडक्वार्टर मुंबई में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नेवल लाइट कॉम्बैक्ट एयरक्राफ्ट जिसका नाम है मिग 29 के फाइटर एयरक्राफ्ट, किस एयरक्राफ्ट कैरियर आईएनएस पर सफलतापूर्वक उड़ान इसने भरी है? तो फ्रेंड्स इसने उड़ान भरी है किस पर? आईएनएस विक्रांत पर। तो ये इस समय सुर्खियों में है, तो आपसे पूछा जा सकता है। देखिए मिग 29 जो विमान है ये भारत ने किससे खरीदा है? तो भारत ने इसे खरीदा है किससे? रसिया से। तो ये आप सभी याद रखेंगे। और इसने सफलतापूर्वक जो उड़ान भरी है, पहली लैंडिंग जो इसकी टेक ऑफ सही से की गई है वो आईएनएस विक्रांत से, ठीक है। भारत के पहले स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर आईएनएस विक्रांत, याद होगा आप सभी को। आईएनएस विक्रांत को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 2 सितंबर 2022 को कोची शिपयार्ड में भारत के पहले made in India aircraft carrier INS Vikrant को नौसेना में शामिल किया था। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा हवा से हवा और हवा से जमीन पर मार करने वाले हथियारों के साथ नौसेना के मिग ट्वेंटी के विमान का उन्नयन किया गया है। तो इसे किससे लिया गया है? तो ये आप सभी याद रखेंगे, इसे रसिया से खरीदा गया है। भारतीय नौसेना द्वारा लॉन्च किए गए anti submarine warfare shallow watercraft project के पहले जहाज का क्या नाम है? तो इसका नाम है INS Arnala. Great old lady के नाम से किसे जानते हैं? आईएनएस विराट को। सागरिका क्या है? तो पनडुब्बी लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल है। आईएनएस विक्रांत क्या है? तो ये विमान वाहक पोत है भारत का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्रीन बॉन्ड लॉन्च करने वाला देश का पहला नागरिक निकाय कौन सा बन गया है? तो फ्रेंड्स देश का पहला नागरिक निकाय बना है इंदौर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन। याद रखेंगे, पहला नागरिक निकाय बन गया है। अगला सवाल है कि प्रस्तावित नेशनल डेटा गवर्नेंस पॉलिसी के अनुसार किस मंत्रालय के तहत इंडियन डेटा मैनेजमेंट ऑफिस का गठन किया जाएगा? तो फ्रेंड्स इससे संबंधित है इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्रालय। इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्रालय के तहत इंडियन डेटा मैनेजमेंट ऑफिस का गठन किया जाएगा। अगला सवाल है कि हाल ही में घोषित महिला सम्मान बचत पत्र की निर्धारित ब्याज दर कितनी है? तो इसकी निर्धारित जो ब्याज दर है वो है 7.5%। इसकी जो घोषणा है वो निर्मला सीतारमण जी द्वारा बजट 2023-24 में की गई है। कौन सा केंद्रीय मंत्रालय प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना लागू करता है? तो फ्रेंड्स इसे लागू किया जाता है कौशल विकास मंत्रालय के द्वारा। याद रखेंगे क्योंकि इसकी जो घोषणा है वो बजट में की गई है, तो हो सकता है ये योजना आपसे एग्जाम में पूछ ली जाए।
क्लास की शुरुआत में जो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था, इसका सही आंसर है कि भारत जी ट्वेंटी अध्यक्षता के लिए पहली पर्यटन कार्य समूह की जो बैठक है ये कच्छ के रन यानी कि गुजरात में होने वाली है। तो बैठक याद रखेंगे, सही आंसर है इसका ऑप्शन डी, कच्छ के रन में यह बैठक होगी। कल की क्लास का जल्दी से एक बार रिवीजन कर लेते हैं कि किस देश को मार्च 2023 से झारखंड के गोड्डा बिजली संयंत्र से बिजली की आपूर्ति की जाएगी। राइट आंसर है option A Bangladesh. Ice hockey championship 2023 का जो खिताब है ये किसने जीत लिया है? आईटीबीपी ने। निम्न में से कौन सा देश हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का पूर्ण सदस्य देश बन गया है? तो पूर्ण सदस्य देश बना है ब्राजील। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के तिहत्तरवें स्थापना दिवस के मुख्य अतिथि किस देश के मुख्य न्यायाधीश रहे? सिंगापुर। किस देश ने खाद्य संकट के बीच चावल की भूसी को मुख्य भोजन के रूप में बढ़ावा देना शुरू कर दिया है? चाइना ने। अगला सवाल रिवीजन करेंगे कि पीएम मोदी ने इंडिया एनर्जी वीक 2023 का जो शुभारंभ है ये किस शहर में किया है? तो इसका शुभारंभ बेंगलोर कर्नाटक में किया गया। भारत के किस म्यूजिक कंपोजर ने प्रतिष्ठित ग्रैमी अवार्ड्स 2023 जीत लिया है? तो इनका नाम है रिकी केज और इन्होंने यह तीसरी बार खिताब जीता है और तीसरी बार खिताब जीतने वाले ये पहले भारतीय भी बन गए हैं। किस केंद्रीय मंत्रालय ने 100 से अधिक सट्टेबाजी और ऋण देने वाले चीनी ऐप्स को ब्लॉक करने के आदेश जारी किए हैं? इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्रालय। वाणी जयराम का निधन हो गया, यह किस क्षेत्र की प्रसिद्ध शख्सियत थी? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे इनका संबंध था गायन से। मेरो रुख मेरो संताती हरित पहल कहाँ शुरू की गई? तो इसकी शुरुआत सिक्किम में हुई है। पूर्व भारतीय क्रिकेटर मोंटी देसाई किस देश की क्रिकेट टीम के कोच बन गए हैं? तो नेपाल की क्रिकेट टीम के ये कोच बन गए हैं। तो ये था कल का करंट अफेयर। अगर डिटेल से जानना है तो कल की क्लास ज़रूर देख लीजिए। तो फ्रेंड्स आज के इस स्टैटिक जी के जीएस क्वेश्चन में टॉपिक में डिस्कस करेंगे नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक से संबंधित प्रश्न। देखिए नियंत्रण लेखा महापरीक्षक से संबंधित अगर सवाल एग्जाम में आता है तो इससे बाहर नहीं जाएगा। ये टॉप टेन क्वेश्चन आपको नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के बारे में याद करने हैं। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कौन करता है? प्रेसिडेंट। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति किस अनुच्छेद के तहत की जाती है? आर्टिकल 148 के तहत। सार्वजनिक धन का संरक्षक किसे कहते हैं? नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की पद अवधि कितने वर्ष की आयु तक होती है? छह या पैंसठ वर्ष की आयु तक। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक अपना त्यागपत्र किसे देते हैं? तो देखिए नियुक्ति कौन कर रहा है? प्रेसिडेंट। त्यागपत्र भी किसे देंगे? तो राष्ट्रपति को।
भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक राज्य सरकार के लेखों से संबंधित रिपोर्ट किसको देता है? राज्यपाल को। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक केंद्र सरकार के लेखों से संबंधित रिपोर्ट किसको देता है? राष्ट्रपति को। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का कार्यकाल कहाँ, इनका जो कार्यालय है वो कहाँ पर है? नई दिल्ली। वर्तमान में भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन है? गिरीश चंद्र मुर्मू। भारत के प्रथम नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन थे? बी नरहरि राव। तो फ्रेंड्स, ये टॉप टेन क्वेश्चन आपको याद रखना है और फुल फॉर्म पूछ लेता है कैग का, तो याद रखेंगे controller and auditor general of India, ये इसका फुल फॉर्म होगा कैग का। कल के सेशन में आपसे जो सवाल पूछे गए थे उनके आंसर देखेंगे। विश्व स्तरीय कयाकिंग कैनोई अकादमी कहाँ बनेगी? उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस राज्य में दो मंदिरों के लिए प्रसाद परियोजना की आधारशिला रखी? सही आंसर था option D Telangana. Brothers of India नामक समूह की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही आंसर था ऑप्शन ए एनी बेसेंट। मेघदूत की रचना किसने की है? तो इसका सही आंसर था ऑप्शन बी कालिदास। अब आप सभी के लिए कुछ सवाल हैं जिनके आंसर आपको देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। पहला सवाल है कि किस देश ने शांति सैनिकों के खिलाफ अपराधों के लिए जवाबदेही को बढ़ावा देने के लिए ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स लॉन्च किया है? निम्न में से किस स्पेनिश टेनिस खिलाड़ी को पांचवी बार पुरुष अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ विश्व चैंपियन 2022 नामित किया गया? जैव विविधता संरक्षण अधिनियम का संबंध किससे है? देश और राजधानी का निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो फ्रेंड्स, इन सभी के आंसर आपको देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। आज का ये सेशन आप सभी को कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नए सेशन में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।